हेलो गाइस, तो आज हम लोग बात करेंगे lesson number forty managing time. Exercise A one यहाँ पे है फूड फॉर थॉट। यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है एडवर्ड यंग के through, procrastination is the thief of time. Procrastination का मतलब यहाँ पे क्या होता है, डिलेइंग ऑफ वर्क। ठीक है, अगर आप किसी वर्क को टाल रहे हैं कि अभी मैं नहीं करूँगा, कल करूँगा, कल नहीं परसों करूँगा, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं इंग्लिश में, प्रोक्रेस्टिनेशन। तो अब यहाँ पे आपके लिए क्वेश्चन है पहला, डू यू प्रोक्रेस्टिनेट? क्या आप भी मतलब प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, क्या आप भी मतलब वर्क को टालते हैं? अगर यस, अगर आप करते हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं यस आई प्रोक्रेस्टिनेट। अगर आप नहीं करते हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं no I no I don't procrastinate. ठीक है, तो यहाँ पे आप ऐसे लिखेंगे। नाउ सेकंड देख लेते हैं, B, what does the quote means. तो यहाँ पे कोट का मतलब ये है, कोट मतलब ये जो स्टेटमेंट है यहाँ पे, procrastination is the thief of time, तो इसी का मतलब आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है सेकंड में कि आप इससे क्या समझे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं I think it means people waste their time by procrastination. मतलब इसका मतलब यहाँ पे आप ये बता सकते हैं कि ये इसका मतलब ये होता है कि पीपल क्या करते हैं, अपने टाइम को वेस्ट करते हैं, स्टोलन करते हैं, मतलब मीन्स अपने समय को चुराते हैं इस तरीके से, क्योंकि स्टेटमेंट में ही लिखा गया है procrastination is the thief of time, मतलब आप अपने टाइम को चुराते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं। सेकंड में my friend thinks it means, मतलब अब यहाँ पे आपके पार्टनर का थिंक लिखा जाएगा, आपका आपका पार्टनर जो भी लिखा रहेगा तो आप यहाँ पे वो लिखेंगे। ठीक है, यहाँ पे आपका रहेगा, नीचे आपके पार्टनर का। नाउ सेकंड एक्सरसाइज देख लेते हैं, बीटिंग डिस्ट्रैक्शन से। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, ये सब आपको बस ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना है, जितने भी चीज़ें दिया हुआ है और सबको आपको समझना है, और क्लास में इसके इसके ऊपर आपको अपने पार्टनर से, अपने फैसिलिटेटर से बात करना होगा। जैसे कि व्हाट डिस्ट्रैक्ट्स यू, आपको क्या-क्या चीज़ें डिस्ट्रैक्ट्स करती, डिस्ट्रैक्ट करती हैं वो आपको बताना है। जैसे कि एग्जांपल हम लेते हैं स्मार्टफोन, टीवी, ये सब चीज़ें डिस्ट्रैक्ट करती हैं। Do you set time limit, क्या आप टाइम लिमिट सेट करते हैं? अगर करते हैं तो हाँ, नहीं करते तो ना। मतलब इस तरीके से आपको ये सारे के सारे हो सकता है क्लास में पूछा जाएगा और पार्टनर्स से, पार्टनर्स के साथ बात करने को बोला जाएगा। तो आपको ये वहाँ पे बस करना है, पढ़ना है, समझना है और इसका अगर आ, इसको आपको यस और नो में इस तरीके से आपको जवाब देना है सोच सोच के। ठीक है, नाउ एक्सरसाइज बी वन देख लेते हैं। A day in a day in the life of a punctual F E A student. ठीक है, यहाँ पे आपको स्टेप वन, यहाँ पे आपको वो लिखना है, क्या कहते हैं आपको, जैसे कि आप अपने कल का पूरा दिनचर्या एक तरीके से आपको लिखना है कि आप अपना कल का डे कैसे बिताएंगे। तो आपको अपना पूरा एक तरीके से टाइम टेबल लिखना है। तो कि, किस तरीके से लिखना है, आपको यहाँ पे कुछ स्टेप्स दिए हुए हैं। जैसे पहला क्या है, think like a punctual F E A student. Second है plan and write about your day. यहाँ पे आपको थर्ड क्या है, start from beginning of the day and mention the time and work done at the time, ठीक है। आप स्टार्ट करें beginning of the day starting से, और उसके बाद आप मेंशन करते जाएं वहाँ पे टाइम वगैरह सब कुछ आप मेंशन भी करें, ठीक है। Continue describing the day using time, action, place, word till the end of the day. मतलब इन सब सारे स्टेप्स को आपको पढ़ करके अच्छे से समझना और उस हिसाब से आपको अपना टाइम टेबल यहाँ पे एक बनाना होगा कि हाँ मैं कल इतने बजे उठूँगा। जैसे कि अब आप लिख सकते हैं tomorrow I will wake up at four o'clock and after waking up I will go to the I will go to for running. तो जस्ट इस टाइप से आप लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे इसमें आप टाइमिंग भी लिख दिए, फोर ओ क्लॉक यहाँ पे आपका टाइमिंग हो गया, और आप क्या वर्क कर रहे हैं, आप रनिंग करने के लिए जा रहे हैं तो यहाँ पे रनिंग आपका एक्शन हो गया, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ था। तो इस तरीके से आपको यूज़ करके एक्शंस, प्लेसेस, वर्ड्स और टाइम, इन सब का यूज़ करके आपको यहाँ पे अपना टाइम टेबल लिखना है, ठीक है। यस्टरडे का, सॉरी टुमारो का, कल का। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे बस लिखना है और कुछ भी नहीं करना है, और ज़्यादा नहीं, पूरा नहीं कि शुरू से लेकर के एकदम रात तक का, आप नॉर्मल भी लिख सकते हैं, बस जितने में तीन चार लाइन जो भी ये है वो फिल हो जाए। Now second यहाँ पे देख लेते हैं चेक लिस्ट। यहाँ पे चेक लिस्ट है, पढ़ लेते हैं इसे। Did you follow all the step, क्या आपने ऑल जितने भी स्टेप्स हैं क्या आपने सारे फॉलो किए हैं ऊपर जो आपने अपने टाइम टेबल बनाया उसमें? अगर हाँ, अगर यस आपने किए हैं तो आप यहाँ पे यस क्लिक कर सकते हैं। सेकंड है did you capitalise the beginning of each sentence, क्या आपने uh, सारे सेंटेंस का जो बिगिनिंग था, स्टार्टिंग था, उसे आपने कैपिटलाइज किया है? जैसे कि अब स्टार्टिंग में आपने लिखा था टुमारो I will, तो आपका जो, आपका जो टुमारो में टी है वो कैपिटल लेटर में होना चाहिए। तो अगर आपने इस तरीके से सारे किए हैं सही तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं। Now third क्या है, did you capitalise all names in the sentence, क्या आपने सारे नेम्स को कैपिटल लेटर में लिखा है, यस और नो, ठीक है। Capital did you capitalise all I in the sentence, हम लोग को पता है आई सेंटेंस के कहीं भी uh, बीच में हो, शुरू में हो, वो हमेशा कैपिटल होता है। तो क्या आपने uh, हर जगह कैपिटल किया है? अगर किया है तो यस, नहीं तो फिर नो। Now last one है did you end the sentence with full stop और क्वेश्चन मार्क, क्या आपने लास्ट में फुल स्टॉप या फिर अगर क्वेश्चन मार्क आ रहा है तो क्वेश्चन मार्क आप लगाए हैं या नहीं लगाए हैं? अगर लगाया आपने तो यहाँ पे या आप यस लिख सकते हैं, ठीक है। Now exercise B यहाँ पे देख लेते हैं, प्लेज, ये आपको प्लेज है, यहाँ पे कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे आपको अपना नाम लिख देना है। जैसे कि यहाँ पे आई, आई के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नाम लिख देना है। यहाँ पे आपका जो भी नाम होगा, जैसे I Anuj full name, pledge to attend F E A class every day on time, I will respect myself, my learning and my community by having good attendance, I will come to F E A class prepare to learn and with a positive attitude. तो इस तरीके से आपको ये, अ, बस यहाँ पे नाम लिखना और कुछ नहीं करना है। Thank you so much. Lesson number forty आपका कंप्लीट हो गया। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा।